आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ गर्मी में तरोताज़ा करने वाला water melon juice, वो भी एक नहीं, दो नहीं, पूरे तीन तरीकों से। जब भी आप इसे पियेंगे ना, आपको मज़ा आ जाने वाला है और बहुत ही ठंडक मिलने वाली है। बहुत ही रिफ्रेशिंग से जूसेस हैं ये। तो चलिए फिर सबसे पहले हम शुरुआत करते हैं मसाला water melon juice के साथ में। इसके लिए ब्लेंडिंग जार में एक कप वाटरमेलन यानी कि तरबूज हम डाल रहे हैं। मोटा-मोटा हमने इन्हें काट लिया है, बीज जितने निकाल सकते थे निकाल लिए हैं। दो चम्मच नींबू का रस डालेंगे, आधा छोटा चम्मच काली मिर्च का पाउडर डाल देंगे, एक छोटा चम्मच काला नमक डाल देंगे, थोड़ी सी पुदीने की पत्तियां डालेंगे और अच्छे से इन्हें ब्लेंड कर देंगे। चीनी आप देख लीजिए, अगर तरबूज कम मीठा है तो चीनी आप अपने हिसाब से डाल दीजिए, हमने नहीं डाला है, विदाउट शुगर बनाएंगे। तो चलिए अब इसे सर्व करते हैं। ठंडा ठंडा आइस क्यूब्स डालते हैं हम सर्विंग ग्लास में और ये जो जूस हमने बनाया है उसे ठंडा ठंडा हम लोग सर्व कर देंगे। गार्निश करेंगे मिंट लीव्स के साथ में। तो ये लीजिए, तैयार है हमारा मसालेदार water melon juice. आगे बढ़ते हैं और बनाते हैं फटाफट से हमारा रोज़ एंड water melon juice. इसके लिए सर्विंग ग्लास में दो से तीन आइस क्यूब्स हम डाल देंगे और साथ ही इसके डाल देंगे रोज़ सिरप दो से तीन चम्मच। ये वही रोज़ सिरप है जिसे हम रूह अफ़ज़ा भी कहते हैं। दो या तीन चम्मच जितना भी आपको पसंद है आप उतना इसमें डाल दीजिए। इसके साथ ही आधा चम्मच हम नींबू का रस डाल देंगे, एक चौथाई चम्मच चाट मसाला, एक चौथाई चम्मच हम काला नमक डालकर सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे। खट्टा मीठा ये बहुत ही बढ़िया बनकर तैयार होता है। साथ ही बहुत ही छोटे-छोटे से पीसेस कर दिए हैं मैंने तरबूज के, वो भी हम इसमें डाल देंगे और फिर उसके बाद ठंडा ठंडा सा पानी इसमें डाल देंगे। जब हम इसे पीते हैं और छोटे-छोटे से चंक्स आते हैं ना तरबूज के मुंह में, आहा मज़ा आ जाता है। यकीन मानिए बहुत अच्छा लगेगा ये आपको, बहुत ही डिफरेंट सी ये रेसिपी है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अब हम बनाते हैं वाटरमेलन फिज़। इसके लिए सर्विंग ग्लास में दो से तीन आइस क्यूब्स डाल देंगे और इसमें हम वही वाला जूस डालेंगे जो कि हमने ब्लेंडर में पीसा था, लेकिन ग्लास को आधा ही भरना है, पूरा नहीं भरना। और बाकी के ग्लास में हम डाल रहे हैं क्लब सोडा। बहुत ही बढ़िया, बहुत ही रिफ्रेशिंग ये वाला जूस भी बनकर तैयार होता है, आपको बहुत पसंद आने वाला है। तो इन तीनों में से कौन सा आपको सबसे ज़्यादा पसंद आया है और कौन सा आप ट्राई करेंगे, ये मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर से बताइएगा। वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। जल्दी मिलेंगे ऐसी और भी बहुत सारी रेसिपीज़ के साथ में। तब तक के लिए बाय बाय।